जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं GlobalConflictहिंदी। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को वेस्टर्न मीडिया मतलब विदेशी मीडिया के तरफ से भारत के हथियारों के डेवलपमेंट को लेकर किए गए एक चर्चा के बारे में बताऊंगा। बेसिकली दोस्तों, यूके के मीडिया Janes मीडिया हाउस की तरफ से भारत के कई सारे हथियारों को लेकर हाल फिलहाल में अपने कई तरीके के रिपोर्टों को जारी किया गया। और दोस्तों, इस बार वेस्टर्न मीडिया की तरफ से भारत के हथियारों के डेवलपमेंट को लेकर नेगेटिव रिपोर्ट नहीं बल्कि पॉजिटिव रिपोर्ट जारी किया जा रहा है। बेसिकली इसके पीछे कारण है उनके हैरानी। वेस्टर्न मीडिया ये समझ नहीं पा रहा है कि भारत इतने तेज रफ्तार में कैसे आगे बढ़ रहा है और डिफेंस सेक्टर में भी किस तरीके से इतने तेज रफ्तार में काम कर रहा है। और इस बार दोस्तों वेस्टर्न मीडिया का मतलब यूके के Janes मीडिया हाउस का चर्चा का विषय बना हुआ है भारत के FICV मतलब Futuristic Infantry Combat Vehicle का प्रोजेक्ट। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि FICV project को लेकर वेस्टर्न मीडिया की तरफ से जारी किया गया रिपोर्ट में असल में भारत के इस प्रोजेक्ट को लेकर क्या कहा गया, वेस्टर्न मीडिया क्यों हैरान है और भारत के जो FICV project है असल में किस तरीके का प्रोजेक्ट है और कब तक ये तैयार होने जा रहा है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, ब्रिटेन के मीडिया हाउस या फिर कहे तो Janes मीडिया हाउस की तरफ से हाल ही में अपने एक आर्टिकल में इंडिया के फ्यूचर इन्फेंट्री कॉम्बैट व्हीकल मतलब FICV project का जिक्र किया गया। और इस मीडिया हाउस का कहना है कि इंडिया के state run armoured vehicle Nigam limited मतलब AVNL के तरफ से Indian Army की इस आवश्यकताओं को देखते हुए अपने फ्यूचर इन्फेंट्री कॉम्बैट व्हीकल के प्रोजेक्ट को प्रपोज किया गया है। मीडिया हाउस की तरफ से यह भी जानकारी दिया गया है कि Armoured Vehicles Nigam Limited के अधिकारियों की तरफ से ही मीडिया हाउस को इस बारे में जानकारी दिया गया है और ये पक्का किया गया है कि इस तरीके के व्हीकल के डेवलपमेंट का काम Armoured Vehicles Nigam Limited कर रहा है। दोस्तों, Janes मीडिया हाउस का यह भी कहना है कि Armoured Vehicles Nigam Limited असल में साल 2024 तक FICV project के अंतर्गत बनाए जाने वाले व्हीकल को दुनिया के सामने लाने का तैयारी कर रहा है और इस काम को अंजाम असल में साल 2024 में ही भारत में आयोजित होने वाले डिफेंस एक्सपो शो के दरमियान किया जाएगा। बेसिकली दोस्तों, ये वही शो है जो कुछ दिन पहले गुजरात में आयोजित किया गया था और इसका नेक्स्ट एडिशन साल 2024 में आयोजित होगा। अब दोस्तों, मीडिया हाउस का यह भी दावा है कि Armoured Vehicles Nigam Limited के general manager Anurag Kumar Sharma के तरफ से उन्हें यह भी जानकारी दिया गया है कि FICV project के अंतर्गत जो व्हीकल का डिजाइन और डेवलपमेंट किया जा रहा है संपूर्ण रूप से Armoured Vehicles Nigam Limited ही कर रहा है और यह किसी भी तरीके से russian bmp व्हीकलों के साथ किसी भी तरीके का कोई भी रिलेशन नहीं रखता है। हालांकि इससे पहले भारत में जितने भी इन्फेंट्री कॉम्बैट व्हीकलों के डेवलपमेंट का प्रयास चलाया गया हो या डिजाइन और डेवलपमेंट किया गया हो, वो सभी इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल bmp के साथ रिलेटेड होता है, मतलब bmp के ही डिजाइन के बेस पे है। लेकिन इस बार संपूर्ण अलग डिजाइन के रूप में, मतलब अपने खुद के डिजाइन के रूप में इसका निर्माण का काम किया जाना है। दोस्तों, Sharma के तरफ से बताया गया है कि bmp के डिजाइन असल में तीन फैक्टरों के ऊपर डिपेंड करता है, जिनमें mobility, firepower और protection होता है। पर इस बार FICV project में Armoured Vehicles Nigam Limited की तरफ से कुछ और आइडियाज को भी जुड़ा गया है, जिनमें फोर फैक्टर के रूप में crew comfort है। Anurag Kumar Sharma के तरफ से यह भी बताया गया है कि bmp फाइटिंग व्हीकलों में जहां पे 300 हॉर्स पावर के इंजन का इस्तेमाल किया गया है और मैनुअल ट्रांसमिशन सिस्टमों का इस्तेमाल किया गया है, तो वहीं पे ये जो नया FICV vehicle है इसमें 600 हॉर्स पावर के इंजन का इस्तेमाल किया जाएगा और automatic transmission सिस्टम का इस्तेमाल किया जाएगा। हालांकि इसके अलावा इसमें 30 मिलीमीटर के कैनन 7.62 मिलीमीटर के कोएक्साइल गन भी होगा और FICV प्रोजेक्ट में इसमें लॉइटरिंग म्यूनिशनों को भी जोड़ने का काम किया जाएगा। हालाँकि इसके अलावा remote control weapon station, fifth generation के एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल और 30 मिलीमीटर के ऑटोमेटेड ग्रेनेड लॉन्चरों को भी FICV प्रोजेक्ट के अंतर्गत डेवलप किए जाने वाले इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकलों में जोड़ा जाएगा। दोस्तों bmp व्हीकल जहां पे एक स्टैंडर्डाइजेशन एग्रीमेंट के तहत दो लेवल के प्रोटेक्शन देता है, तो वहीं पे FICV प्रोजेक्ट के अंतर्गत ये जो प्रोटेक्शन है इसे चार लेवल में किया जाएगा और बताया जा रहा है कि इसमें लेजर वार्निंग सिस्टम से शुरू करके एक्टिव प्रोटेक्शन सिस्टम को भी जोड़ा जाएगा। दोस्तों Anurag Kumar Sharma के तरफ से Janes मीडिया हाउस को यह भी बताया गया है कि उनके कंपनी के द्वारा बनाए जाने वाले FICV प्रोजेक्ट में crew कंफर्टनेस के लिए एयर कंडीशनर सिस्टम और ब्लास्ट ऑल्टरेशन सीट का भी इस्तेमाल किया जाएगा, जो कि इंप्रूव सस्पेंशन के साथ होगा। हालांकि इसके अलावा इसका एक नया हल के ऊपर भी काम किया जा रहा है और इसका वजन करीब करीब तेईस टन के आसपास रखा जाना है। इस तरीके के इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल के पास करीब करीब ग्यारह क्रू मेंबरों को कैरी करने का क्षमता होगा। दोस्तों यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि फिलहाल Indian Army के द्वारा ऐसा करीबन एक हजार सात सौ पचास यूनिट के इंडिजीनियसली डेवलप किया हुआ एम्फीबियस ट्रैक व्हीकलों को खरीदने का इरादा रखा गया है, जिसे FICV प्रोजेक्ट के अंतर्गत बनाया जाना है और इसे लेके Indian Army के द्वारा जून दो हज़ार इक्कीस में एक रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन भी जारी किया गया है। अब दोस्तों FICV प्रोजेक्ट को अगर देखा जाए तो ये आज का प्रोजेक्ट नहीं है, बल्कि ये काफी पुराना प्रोजेक्ट है, जिसके अंतर्गत असल में Indian Army में इस्तेमाल होने वाले पुराने हो चुके bmp 2 और bmp 2 के जैसे इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकलों को रिप्लेस किया जाना है। FICV प्रोजेक्ट के अंतर्गत सबसे पहले जानकारी मिड दो हज़ार सत्रह में आया था। हालांकि FICV प्रोजेक्ट को लेकर अप्रूवल तो साल दो हज़ार आठ में ही दे दिया गया था। इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत Indian Army के बेड़े में इस्तेमाल होने वाले करीब करीब उन्नीस सौ इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकलों को रिप्लेस किया जाना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि साल दो हज़ार तेरह से लेकर अब तक इस प्रोजेक्ट में कई बार प्रयास किया जा चुका है और कई बार इसमें विफलता का भी सामना करना पड़ा। हालांकि साल दो हज़ार सोलह ऐसा साल था जब इसे लेके काफी तेज रफ्तार में बातों को आगे उठाया गया और कई सारे private company even government own companies की तरफ से भी इस प्रोजेक्ट में ध्यान केंद्रित किया गया और एक तरीके से आर्मी की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए इन व्हीकलों के डेवलपमेंट का बात भी कहा गया। दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि करीबन पैंसठ हजार करोड़ के लागत से इन व्हीकलों को निर्माण किया जाना है और इसे एक बहुत बड़े प्रोजेक्ट के रूप में देखा जा रहा है, जहां पे बताया जा रहा है कि गवर्नमेंट के द्वारा करीबन अस्सी परसेंट तक फंड जहां पे इसके डेवलपमेंट का बेयर किया जाएगा, तो वहीं पे इसमें प्राइवेट कंपनियों के द्वारा भी काम किया जाएगा और संभावित प्राइवेट कंपनी डेवलपमेंट कम मैन्युफैक्चरर के रूप में इसमें काम करे। दोस्तों जो रिक्वेस्ट फॉर इन्फॉर्मेशन जारी किया गया उसके अंतर्गत ये जो व्हीकल है इसका वजन बीस से पच्चीस टन के दरमियान होना है और टैंकों के ऊपर हमला करने का क्षमता भी इसके पास होना चाहिए, मतलब इसके पास रैपिड फायर कैपेबिलिटी होना चाहिए और इसके अलावा इसमें सेवन पॉइंट सिक्स टू मिलीमीटर के machine gun, grenade launcher, anti tank guided मिसाइलों को लॉन्च करने के कैपेबिलिटी होना चाहिए। व्हीकल को ऑपरेट करने के लिए कम से कम तीन क्रू मेंबर का आवश्यकता होना चाहिए, जिसमें कमांडर, गनर और ड्राइवर होना चाहिए। हालांकि इसके अलावा एडिशनल कैपेबिलिटी के साथ इसमें सेवन फुल्ली इक्विप्ड इन्फेंट्री मैन को कैरी करने का क्षमता होना चाहिए। व्हीकल के पास एम्फीबियस कैपेबिलिटी होना चाहिए, मतलब आवश्यकता पड़ने पर यह पानी के ऊपर से तैर के इधर से उधर जाने में समर्थ होना चाहिए और यह हाईली मोबाइल व्हीकल होना चाहिए, मतलब इसे किसी भी टेरेन में किसी भी कंडीशन में इस्तेमाल करने का क्षमता होना चाहिए। अब दोस्तों ये जो व्हीकल के रिक्वेस्ट फॉर इन्फॉर्मेशन है, इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात है कि ये बाई एंड मेक कैटेगरी के अंतर्गत है, मतलब केवल मात्र डोमेस्टिक फर्म्स की तरफ से ही इसका निर्माण किया जा सकता है। मतलब एक तरीके से विदेशी कंपनियों के संभावनाओं को तो यहाँ पे समाप्त कर दिया गया है, तो वहीं पे डोमेस्टिक कंपनियों के संभावना बढ़ने के साथ साथ अब कंपनियों की तरफ से बड़े मात्रा में ऐसे व्हीकलों के डेवलपमेंट के ऊपर काम भी किया जा रहा है। पर दोस्तों फिलहाल जो FICV को रोल आउट करने का बात कहा जा रहा है, ये Armoured Vehicles Nigam Limited की तरफ से बनाया जा रहा है और यहाँ पे अब तक ये बात जिक्र नहीं हुआ है कि कोई प्राइवेट कंपनी या अन्य कंपनी इसमें किसी तरीके का कोई भागीदारी निभा रहा है कि नहीं। अब दोस्तों Indian Army के बेड़े के अगर इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकलों को देखा जाए तो रिपोर्ट के मुताबिक केवल मात्र bmp 2 ही ऐसे इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल है जो Indian Army के बेड़े में है। हालांकि जो बाकी व्हीकल है उसे आर्मर्ड पर्सनल कैरियर कहा जाता है और Indian Army के पास करीब करीब ढाई हजार के आसपास ऐसे bmp 1 और bmp 2 कैटेगरी के इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल है जिसे लगातार अपग्रेड करके इस्तेमाल किया जा रहा है। हालांकि दोस्तों अगर ये अपग्रेड नहीं होता तो इसे अब तक रिटायर कर देना पड़ता और हाल फिलहाल में जो रशिया और यूक्रेन का लड़ाई हुआ है उस दरमियान जो bmp व्हीकलों का हशर हो रहा है उसे लेकर भी भारत चिंतित है। दूसरी तरफ अगर आर्मर्ड पर्सनल कैरियर को देखा जाए तो यहाँ पे कई तरीके के व्हीकलों का डेवलपमेंट अब तक भारत के द्वारा किया जा चुका है, चाहे वो टाटा क्रिस्टल हो या Tata quick reaction fighting vehicle हो या कल्याणी एम फोर व्हीकल हो। महिंद्रा की तरफ से भी स्टेलॉन प्लस का भी निर्माण किया गया है और ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड के आदित्य जैसे स्वदेशी व्हीकल भी है। महिंद्रा के लाइट स्पेशलाइज्ड व्हीकल, महिंद्रा के मार्क्समैन और महिंद्रा के रक्षक भी ऐसे व्हीकल है जिसका इस्तेमाल भारत करता है। हालांकि इसके अलावा अगर अन्य व्हीकलों को देखा जाए जिनमें टैंक डिस्ट्रॉयर से लेके अन्य कई तरीके के इक्विपमेंटों को कैरी करने का वाला व्हीकल भी bmp 2 प्लेटफॉर्म के बेस पे है। अब ऐसे में पुराने हो चुके ये सोवियत जमाने के व्हीकलों को रिप्लेस करना जहां पे अति आवश्यक है, तो वहीं पे दोस्तों मेरा मानना यह है कि ऐसे एक तरीके के व्हीकल इंडिया के आवश्यकताओं को पूरा नहीं कर सकता, बल्कि ऐसे एक व्हीकल के साथ साथ अन्य कंपनियों को भी अपने व्हीकलों के डेवलपमेंट करना चाहिए। और दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो इसका आवश्यकता काफी अधिक होने के कारण अगर किसी अन्य कंपनी की तरफ से भी ऐसे व्हीकलों के डेवलपमेंट किया जाता है तो उन व्हीकलों को भी इंडियन आर्म फोर्सेस के द्वारा चुने जाने का संभावना या फिर कहे तो इंडियन आर्म फोर्सेस में शामिल करने का संभावना काफी अधिक होगा। और हाल फिलहाल में जिस तरीके से एक्सपोर्ट पोटेंशियलिटी बढ़ा है और कई सारे देशों के द्वारा भारत के हथियारों को पसंद किया जा रहा है और खरीदा जा रहा है, इससे भारत के द्वारा डेवलप किया हुआ ऐसे हथियार अन्य देशों को भी बेचा जा सकेगा। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।